नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। एक तरफ उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav मुख्यमंत्री बनने के सपने देख रहे हैं, लेकिन अब उनके सपनों में ग्रहण लगा हुआ जैसा दिख रहा है, क्योंकि जब से bihar में जाति आधारित जनगणना करवाए गए हैं और उसके आंकड़ों को सार्वजनिक किया गया है, तब से पिछड़ा और अति पिछड़ा समाज लगातार मांग कर रहा है कि उनके कोटे से मुख्यमंत्री के लिए दावेदार बनाया जाए। और अब तो आरजेडी के एमएलए भी बोलने लगे हैं कि ईबीसी से अब जो है मुख्यमंत्री पद के लिए दावेदार बनाया जाए और मुख्यमंत्री पद दिया जाए। तो ऐसे में Tejashwi Yadav का मुख्यमंत्री बनने का सपना सपना ही रह जाएगा। क्या है पूरा मामला, आइए जानते हैं इस वीडियो में। दरअसल bihar में जातीय आधारित सर्वेक्षण से उत्साहित आरजेडी नेता और डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav के खिलाफ जातीय गणना रिपोर्ट का इस्तेमाल राजद के ही एक MLC ने कर लिया है। आरजेडी अति पिछड़ा प्रकोष्ठ अध्यक्ष और MLC रामबली सिंह चंद्रवंशी ने जातीय गणना रिपोर्ट में अति पिछड़ों की सर्वाधिक आबादी को आधार बनाकर कहा है कि एक नंबर की कुर्सी यानी कि मुख्यमंत्री ईबीसी को मिलनी चाहिए। सीएम इन वेटिंग माने जा रहे तेजस्वी ओबीसी हैं और यादव जाति से आते हैं। जातीय गणना में ओबीसी की 30 जातियों को आबादी सत्तर दशमलव बारह परसेंट मिली है, जिसमें यादव अकेले चौदह परसेंट है। सर्वे में ईबीसी आबादी छत्तीस परसेंट है, जिसमें 112 जातियों की गिनती शामिल है। चंद्रवंशी का अति पिछड़ा मुख्यमंत्री की बात करना अपनी ही पार्टी के युवराज माने जाने वाले तेजस्वी की ताजपोशी के लिए खतरनाक संकेत है। जातीय जनगणना का रिपोर्ट आने के बाद से ही ऐसा कहा जा रहा है कि अति पिछड़े को सीएम बनाया जाए, क्योंकि उनकी सबसे ज्यादा आबादी है। आरजेडी के विधान पार्षद रामबली सिंह चंद्रवंशी ने कहा कि इस गणना को भी अगर हम माने तो सबसे बड़ा ग्रुप अति पिछड़ा का ही है, तो अति पिछड़ा को सत्ता की बात होनी चाहिए, तो अति पिछड़ों की भी सत्ता में बात होनी चाहिए। एक नंबर का कुर्सी अति पिछड़ा को मिलना चाहिए। अब अति पिछड़ा जग गए हैं, हर जिले, हर कस्बे, हर पंचायत में अति पिछड़ा वर्ग के लोग समझदार हो गए हैं, अपने साथ नाइंसाफी और हकमारी को समझने लगे हैं। अगर जाति गणना में घालमेल नहीं है तो सरकार वार्ड वाइज सूचित प्रकाशित करे। ऑफिस में बैठकर संख्या बढ़ाई गई है, उसका पोल खुल जाएगा। गणना की रिपोर्ट के पीछे राजनीतिक साजिश है।
रामबली सिंह चंद्रवंशी ने पिछले सप्ताह अति पिछड़ा आरक्षण बचाओ संघर्ष मोर्चा के बैनर तले एक कार्यक्रम में कहा था कि तेली, तमोली और दांगी को 2015 में अति पिछड़ा में शामिल करके ईबीसी के साथ हकमारी की गई है। चंद्रवंशी ने कहा था कि नगर निगम के चुनाव में अति पिछड़ा की तीन मेयर सीट तेली जाति के लोगों ने कब्जा कर लिया है। जिला परिषद अध्यक्ष के चुनाव में भी अति पिछड़े के लिए आरक्षित आठ में से सात सीट इन तीन जातियों ने हड़प लिया है, जिनको 2015 में अति पिछड़ा की सूची में शामिल किया गया था। आरजेडी के अति पिछड़ा प्रकोष्ठ के अध्यक्ष रामबली सिंह चंद्रवंशी विवादों में रहने वाले नेता है। पिछले साल एक समाचार चैनल के स्टिंग ऑपरेशन में रामबली सिंह ये कहते हुए खुफिया कैमरे में कैद हुए थे कि तेजस्वी यादव शराब पीते हैं और उनकी चले तो एक दिन में शराबबंदी खत्म कर दे। रामबली सिंह पर फरवरी 2022 में अप्राकृतिक सेक्स की कोशिश का एक केस भी दर्ज हुआ था। 2020 में भी एक कॉलेज के छात्र ने उन पर इसी तरह के आरोप में एफआईआर की थी। इससे पहले भी उन पर इस तरह के आरोप लगते रहे हैं। आपको बता दें कि रामबली सिंह चंद्रवंशी से पहले महागठबंधन सरकार का नेतृत्व कर रहे नीतीश कुमार की जेडीयू के सांसद सुनील कुमार पिंटू ने तेली समाज की संख्या कम होने का आरोप लगाते हुए जातीय गणना रिपोर्ट पर सवाल उठाया था। पिंटू ने कहा था कि तेली समाज की आबादी दो फीसदी बताई गई है, जबकि इनकी आबादी पांच फीसदी से अधिक है। पिंटू बीजेपी के विधायक थे, लेकिन सीतामढ़ी लोकसभा सीट एनडीए गठबंधन में जेडीयू को चली गई और माना जाता है कि बीजेपी के इशारों पर नीतीश ने सुशील कुमार पिंटू को जेडीयू से टिकट दिया और वो जीत भी गए। लेकिन सीतामढ़ी लोकसभा सीट एनडीए गठबंधन में जेडीयू को चली गई और माना जाता है कि बीजेपी के इशारे पर नीतीश ने सुनील कुमार पिंटू को जेडीयू से टिकट दिया और वे जीत भी गए। आप देख सकते हैं कि जातीय जनगणना होने के बाद सिर्फ जेडीयू ही नहीं बल्कि आरजेडी पर भी संकट मंडरा रहा है और तेजस्वी यादव का जो मुख्यमंत्री बनने का सपना है वो कहीं ना कहीं सपना ही बनता नजर आ रहा है, क्योंकि अब ईबीसी यानी कि आरजेडी के MLC ने ही ये मांग उठा दी है कि अब ईबीसी से मुख्यमंत्री पद के लिए दावेदार बनाया जाए। तो क्या ऐसे में आरजेडी कोटे के ही उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव इस बात को स्वीकार करेंगे? आपके इस वीडियो पे क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.